श्री गंगानगर के एश ब्लॉक एरिया में विवाहता की चाकू से गला रेतकर हत्या करने के मामले में आपको बतादे की मृतिका के परेजनों ने ससुराल वालों की गिरफतारी की मांग रखी है और इस दुरान परेजनों ने जिला पुलिस अधिक्षक कारेले का घेराव क किया है और मामले में बाकी दोशियों के गिरफतारी की मांग उठाई है आपको बतादे की चंपा रानी की हत्या के मामले में मृतिका के भाई हिमंत कुमार ने उसके पती और देवर और ससुर के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्च करवाया था लेकिन मुकदमे में दोशी मा कि पुलिस कारवई में बिल्कुल मैं संतुष्ट है क्योंकि जब मैं में पर गया था तो मेरी सिस्टर का मडर हुआ था लटपद पड़ी और उसकी जिस जो पोजिशन मैंने देखी थी उसके हाथ ऐसे पीछे की तरफ फोड़ दे इसका मतलब है किसी ने पीछे से उसको पुजारिस है हमाइस्पी साथ के सामने गौहर लगाई है कि इसकी पूरी निस्पक्स जांचोर और हमें इंसाब चाहिए हमारी चंपारानी हमारी बेंट की आत्मा की शंती उस तभी मिलेगी जब उसको इंसाब मिलेगा कि इस पत्रन में पुलिस दौरा उकदमा गच करके और मुटता के बेवर को मुटता किया है तो अंधस्टिया जो पारे इंस में आया कि अध्या उक्योब से देवर में ही है इंकार यह मानना है कि इसके और की दबाने को उसके परेंको अनसुदान से अनसुदान कि अनस्धर्ण भ다리 इंसे परेंको पारे इंस जब जाती जो आख गारो इस दित मेल